नेक्स्ट हमारा लेक्चर चैप्टर नंबर सिक्स Biology की नई book से। आज हम बैक्टीरिया का जीनोम पढ़ेंगे। GENOMIC ORGANIZATION हम पढ़ने जा रहे हैं किसकी? बैक्टीरिया की। Genome means complete set of genes या टोटल जेनेटिक मटेरियल एक लिविंग ऑर्गेनिज्म में होता है, उसको हम जीनोम कहते हैं, ठीक है। तो अगर जीनोम की हम बात करेंगे तो sum of an organism, organisms genetic material, total जो ऑर्गेनिज्म का जेनेटिक मटेरियल है उसको हम जीनोम कह रहे हैं। Bacterial genome और nucleoid is composed of a single DNA. जो बैक्टीरिया का जीनोम है, जिस जगह पे डीएनए मौजूद होता है उसको न्यूक्लियोइड कहते हैं, ठीक है। और जो ये बैक्टीरिया का डीएनए है, आपको डीएनए नज़र आएगा साइटोप्लाज्म में। ये जो येलो कलर का पेंट किया है तो हम साइटोप्लाज्म कह रहे हैं, ठीक है। अगर यूकैरियोटिक का आप सेल देखोगे, यूकैरियोटिक का, तो यूकैरियोटिक का जो सेल है उसमें भी डीएनए होता है क्रोमोसोम के अंदर, मगर उसके बाहर मेम्ब्रेन होती है, कंप्लीट मेम्ब्रेन होती है, इसलिए हम इसको यूकैरियोटिक सेल कहते हैं। अगर आप इस बैक्टीरिया को देखोगे तो बैक्टीरिया के बाहर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं है, ना ही इसके अंदर आपको न्यूक्लियोलस नज़र आएगा। न्यूक्लियोलस एक और स्फेरिकल बॉडी होती है जो कि न्यूक्लियस के अंदर होती है। न्यूक्लियस मेम्ब्रेन मौजूद है और यहाँ पे न्यूक्लियोलस भी मौजूद है। तो ये है यूकैरियोटिक सेल। ये क्या है? यू, ये क्योंकि प्रोकैरियोटिक टाइप का सेल है, ये एक बैक्टीरिया है। बैक्टीरिया का जो डीएनए है वो साइटोप्लाज्म के अंदर होता है। कहाँ पे होता है? साइटोप्लाज्म के अंदर होता है। ओके, क्लियर है? अगर इसको हम देखें, ये विजिबल होता है only under the electronic microscope. अगर इसको हमें देखना है तो हमें यूज़ करना होगा इलेक्ट्रॉनिक माइक्रोस्कोप को इसको देखने के लिए, ठीक है। तो आपको ये नज़र बैक्टीरिया में किस पोर्शन में आएगा? बैक्टीरिया के सेल में डीएनए किस पोर्शन में नज़र आएगा? किस पे पोर्शन पे नज़र आएगा? साइटोप्लाज्म में। कहाँ पे नज़र आएगा? आप देख रहे हो जो इंस्ट्रूमेंट यूज़ कर रहे हो वो इलेक्ट्रॉनिक माइक्रोस्कोप है, मगर पूरे बैक्टीरिया के सेल को जब आप देखोगे तो ये जो डीएनए है ये कहाँ पे नज़र आएगा? साइटोप्लाज्म में, ठीक है। अगर यूकैरियोटिक को आप देख रहे हो तो यूकैरियोटिक में डीएनए कहाँ नज़र आएगा? न्यूक्लियस में। कहाँ नज़र आएगा? न्यूक्लियस। और न्यूक्लियस के अंदर एक और स्फेरिकल बॉडी है, उसको हम क्या कहेंगे? न्यूक्लियोलस। ये ज़रा सा डिफरेंस है, ठीक है, ये याद रखिएगा टेस्ट के हवाले से भी। Bacterial chromosome is a long, long होता है, हेलिकल शेप होता है, डबल स्ट्रैंडेड है और सुपर क्वाइल्ड है, जिसको हम डीएनए कह रहे हैं। क्या कह रहे हैं? डीएनए कह रहे हैं। Okay, most of bacteria DNA is a circular, contain 3500 या 3500 जीन्स मौजूद होते हैं। 3500 कहेंगे ना, तो ये जो है सर, ये आपको ऐसे यूं यूं नज़र आ रहा है, मगर ये सर्कुलर डीएनए है। देखें अगर ये एंड यहाँ से स्टार्ट हुआ, ये भले यूं घूम के आए, यूं घूम के आए, यूं घूम के घूम के, मगर ये दो एंड जहाँ पे कनेक्ट होंगे इसको हम सर्कुलर ही कहेंगे। जहाँ पे भी दो एंड आपस में कनेक्ट होंगे वो सर्कुलर ही कहलाएगा। हालांकि आपको, आपको लग ये रहा है कि ये ऐसे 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 ये सर्कुलर नहीं है, मगर ये सर्कुलर है क्योंकि इसके दो एंड आपस में कनेक्ट हो रहे हैं। और इस एक डीएनए में कितने जीन हैं? 3500 जीन्स मौजूद है एक डीएनए में, जो कि डबल स्ट्रैंडेड है, हेलिक्स है, सुपर क्वाइल्ड है, साइटोप्लाज्म के अंदर मौजूद है। ये हम बैक्टीरिया के डीएनए की बात कर रहे हैं, ठीक है। जो इसका न्यूक्लियोइड है, नो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, इसके अंदर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं है, ना ही इसके अंदर न्यूक्लियोलस है जो कि यूकैरियोटिक में मौजूद होता है, एक स्फेरिकल बॉडी, मगर इसमें कोई भी स्फेरिकल बॉडी नहीं है। अच्छा जी, आगे हम बात करेंगे, अगर हम बैक्टीरिया की बात करें, बैक्टीरिया ओनली रिप्रोड्यूस असेक्सुअली, और ये डिवाइड होता है, इसके अंदर अमाइटोसिस होता है, याद रखिएगा। जितने भी प्रोकैरियोटिक टाइप के सेल्स हैं, जितने भी, उनमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं होती, याद रखनी है आपने बात, उसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन एब्सेंट है, ठीक है। जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन होती है, वो आगे हम बढ़ेंगे। और इसके अंदर बैक्टीरिया की जब हम बात करेंगे तो सेल डिवीजन, आप जब इंटर में आएंगे तो आप, आपको बढ़ाएंगे हम सेल डिवीजन। तो सेल डिवीजन एक माइटोसिस होती है, एक मियोसिस होती है, एक अमाइटोसिस होती है। अमाइटोसिस में स्पिंडल नहीं बनता, ठीक है, डायरेक्ट सेल डिवाइड हो जाता है। तो इसके अंदर जो सेल डिवाइड होता है वो अमाइटोटिकली होता है, मीन्स अमाइटोसिस इसमें होती है। अच्छा, बहुत सारे बैक्टीरिया हैं जिनके अंदर एक small non chromosomal extra circular DNA मौजूद होता है, और इस एक्स्ट्रा सर्कुलर डीएनए को हम कहते हैं plasmid. क्या कहते हैं? plasmid. ये आपको नजर आ रहा है, ये सर्कुलर, ये एक्स्ट्रा जेनेटिक मटेरियल है। एक तो ये जेनेटिक मटेरियल इसका अपना डीएनए है, मगर काफ़ी ऐसे बैक्टीरिया होते हैं जिनमें एक और एक्स्ट्रा सर्कुलर डीएनए होता है, इसको हम plasmid कह रहे हैं। क्या कह रहे हैं? plasmid कह रहे हैं। अब देखें plasmid के बहुत सारे काम हैं। plasmid जो है खुद ऑटोमेटिक, अ, जो है इंडिपेंडेंट, इंडिपेंडेंटली ये रिप्लिकेट करता है। Not essential for bacterial growth, bacteria की ग्रोथ के लिए ये, अ, जो है plasmid एसेंशियल नहीं है। plasmid इंक्रीज करता है इम्यूनिटी को, बैक्टीरिया की इम्यूनिटी को बढ़ाता है। बैक्टीरिया जब किसी होस्ट के अंदर जाता है, अटैक करता है, या बिलफर्ज कोई हमें इन्फेक्शन हो जाए तो हम कोई एंटीबायोटिक लेते हैं, तो ये एंटीबायोटिक के अगेंस्ट रेजिस्ट करता है, बैक्टीरिया को बचाता है, ठीक है। तो इस वजह से इनसाइड द होस्ट जो इम्यूनिटी बढ़ती है, इम्यूनिटी को इंक्रीज करता है, वो कौन कर रहा है? plasmid कर रहा है, ठीक है, अगेंस्ट द एंटीबायोटिक, याद रखनी आपने बात। अच्छा, ये जो plasmid है इसको यूज़ किया जाता है एक और, अ, जो, अ, बायोटेक्नोलॉजी है उसमें, जिसको रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी भी कहते हैं। इसको रिकॉम्बिनेंट आरडीएनए टेक्नोलॉजी में भी इसको plasmid को यूज़ किया जाता है। इसको यूज़ करते हुए हम अपना डिज़ायर जीन बना सकते हैं, जैसे इंसुलिन का बनाना, डिफरेंट टाइप के हार्मोन्स का बनाना, काफ़ी सारी एक ऐसी एंटीबायोटिक हैं उनका बनाना, उसमें हम इस plasmid को एज अ वेक्टर के तौर पे भी हम यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ये plasmid के काम है और GENOMIC ORGANIZATION है बैक्टीरिया का। Thank you so much. अगर कोई सवाल हो तो आप पूछ लें।